कि formula जब भी कोई derive किया जाता है, formula कोई बने बनाए तो आते नहीं है, derive किया जाते हैं, तो जब formulae derive किया जाते हैं, तो कुछ चीजें उसमें assume किया जाते हैं, कुछ assumptions ले जाते हैं, कुछ conditions होते हैं, जिसके तहत वो formulae derive करते हैं, जैसे simple आपने class 9th वगरह में पढ़ा होगा, x इस पराबर ut plus half ut square 25 बार बोल बोल करके याद कर लिया, लेकिन उसके derivation के समय में ये माना गया था, कि इसका acceleration है इस particle का, वो constant है, इसको नहीं रखते, और इसको याद नहीं रखते, तो किन conditions में वो formula लिखा गया है, किस conditions के लिए वो formula derive किया गया है, वो conditions मेरे प्रशन के अं मुला इस्तिमाल करने के समभावना बहुत जादा है,